नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त के बी। तो आज के इस वीडियो में हम ग्रुप डी का जो हम लोग प्रैक्टिस सेट डिस्कस कर रहे थे उसी के पांचवें सेट को यहां पर डिस्कस करेंगे। इससे पहले चार सेट मैं आपको ऑलरेडी डिस्कस करवा चुका हूं। अगर आपने नहीं देखा है तो आई बटन पर आपको लिंक मिलेगी, वहां से आप उन वीडियो को देख सकते हैं। और अगर आप यहां पर इस पूरे वीडियो को ध्यान से देखते हैं, एक टेस्ट की भांति देखते हैं, तो नीचे कमेंट में आप लोग अपना स्कोर जरूर बताइएगा कि इन 45 प्रश्नों में से आपने कितने प्रश्नों का सही उत्तर दिया है। तो चलिए इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न है कि मनुष्य की जो हथेली होती है या जो हाथ होता है, इसमें आपको कुल कितनी हड्डियां देखने को मिलेंगी। तो ध्यान रखिएगा, अगर हम लोग मनुष्य के हाथ की बात करते हैं तो इसमें आपको 27 हड्डियां देखने को मिलती हैं। ऑप्शन आपका यहां पर बी हो जाएगा करेक्ट। अब आप लोग यहां पर देख सकते हैं कि जब हम लोग हाथ की बात करते हैं तो कार्पल से लेकर के यहां पर फलैंगी तक की बात करते हैं। तो अगर आप लोग काउंट करेंगे तो कार्पल में आपको यहां पर आठ हड्डियां देखने को मिलेंगी। उसी प्रकार से मेटाकार्पल होता है जो आपकी गदोरी होती है उस वाला का हिस्सा, तो इसमें आपको टोटल पाँच मिलेंगी। फिर हमारा होता है फलैंगी, इसमें आपको यहाँ पर पाँच मिलेंगी, इसमें चार हैं और लास्ट वाले में पाँच। सभी को अगर आप काउंट करेंगे तो इनकी संख्या हो जाती है ट्वेंटी सेवन। तो ऑप्शन हमारा बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि पैरासोमनिया नामक विकार का दूसरा नाम क्या है। तो ध्यान रखिएगा, ये जो हमारी डिसीज होती है इसमें व्यक्ति आपके नींद में चलता है। तो ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। ये देख सकते हैं कि व्यक्ति आपका सोया रहता है लेकिन उसको इस डिसऑर्डर के दौरान यहाँ पर पता नहीं चलता है और वो आपके नींद में ही चलता है। तो ध्यान रखिएगा, ऑप्शन हमारा बी हो जाएगा करेक्ट। यानी कि जो पैरासोमनिया नाम का विकार है इसी का दूसरा नाम होता है नींद में चलना। वीडियो में हम लोग आगे बढ़ें उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप लोग किसी भी एग्जाम की एक सिस्टमैटिक वे में बहुत ही कम कीमत में हमारे देश के जो बेस्ट एजुकेटर हैं उनके द्वारा तैयारी करना चाहते हैं तो Unacademy के ऊपर आप लोग यहां पर किसी भी प्लस कोर्स को खरीद सकते हैं। उनतीस सितंबर से आपके नए बैच शुरू हुए हैं SSC कैटेगरी में। तो अगर आप लोग SSC के एमटीएस, सीजीएल, सीएचएसएल या फिर जीडी वगैरह एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ पर आप इसके सब्सक्रिप्शन को परचेज कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर आपको इन सभी के लिए अलग-अलग सब्सक्रिप्शन नहीं लेना होता है, आप एक सब्सक्रिप्शन में इन सारे एग्जाम की तैयारी बेहतर तरीके से कर सकते हैं। तो नए बैच आपके शुरू हो गए हैं, अगर आपको इनमें से किसी में भी इनरोल करना है तो आप मुझसे इस नंबर के ऊपर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और जो भी यहाँ पर Discount होगा उसे अवेल कर सकते हैं। अगर आप मेरा कोड यूज़ करेंगे KV10 तो इससे आपको टेन परसेंट का Discount मिलेगा। लेकिन अगर आप लोग मैक्सिमम Discount अवेल करना चाहते हैं तो फिर आप लोग यहाँ पर सब्सक्रिप्शन लेने से पहले एक बार मुझसे कांटेक्ट जरूर करिएगा। Unacademy के ऊपर इस समय आपका एक बहुत ही शानदार फीचर भी आया है, यानी कि अगर आप प्लस के स्टूडेंट हैं और कोई भी लाइव क्लास चल रही है तो वहाँ पर आप अपना रेज हैंड कर सकते हैं, यानी कि अपना हाथ उठा सकते हैं और डायरेक्टली टीचर से क्लास में ही बात कर सकते हैं। तो ये एक नया फीचर है, इसके बारे में भी आपको ध्यान रखना चाहिए। ये सारे आपके ऑफर हैं, जैसे आप अगर दो साल का लेते हैं तो आठ महीने का बिल्कुल फ्री मिलेगा, एक छः महीने पे आपको दो महीने का, उसी प्रकार से बारह महीने पे चार महीने का। तो इन सभी ऑफर के लिए आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। Unacademy के ऊपर मेरी free classes भी होती हैं, जिसमें हम लोग यहाँ पर साइंस वगैरह के क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। तो उस क्लास के लिए भी आपको Unacademy पर मुझे फॉलो करना है और उन सारी free classes को भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। अगला प्रश्न है कि जब दो लोग आपस में बात करते हैं तब कितने डेसिबल ध्वनि उत्पन्न करते हैं। अब देखिए, नॉर्मल कन्वर्जेशन की बात हो रही है तो इसमें व्यक्तियों के द्वारा तीस डेसिबल तक की ध्वनि को उत्पन्न किया जाता है। हाँ, जो आप लोग रात वगैरह में बात करते हैं फ़ोन वगैरह पे फुसफुसाहट के साथ में, तो उसमें आपका लगभग दस डेसिबल की ध्वनि होती है। तो ध्यान रखिएगा, यहाँ पर तीस डेसिबल होता है, तो ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। तो ये आपके सामने पूरा पैटर्न दिया गया है। अगर हमारी जो ध्वनि की स्पीड है, यानी कि वो उसकी इंटेंसिटी पचासी डेसिबल से ज़्यादा हो जाती है तो वो आपके कान के लिए होती है खतरनाक, ये भी ध्यान रखेंगे, सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2020 में यूनाइटेड नेशन के प्रवासी प्रजातियों के संरक्षण विषयक सम्मेलन के द्वारा निम्नलिखित में से किसको लुप्त प्राय प्रवासी प्रजातियों के रूप में वर्गीकृत किया गया था? तो ध्यान रखेंगे, इसमें हमारा एक है, नाम इसका है बंगाल फ्लोरिकन। क्या नाम है? बंगाल फ्लोरिकन इसका नाम है। तो ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अब पहले तो आपको यही ध्यान रखना है कि पिछले साल जो C M S S, C M S का कॉप थर्टीन है उसका आयोजन गुजरात में किया गया था। अगर हम बात करें तो इसका शुभंकर आपका था great Indian bustard, PM Modi के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया था। और तीन हमारी प्रजातियां ऐसी थीं जिनको लुप्तप्राय प्रजाति घोषित किया गया था। इसमें एक गिबी है, दूसरा बंगाल फ्लोरिकन था और तीसरा था एशियाई हाथी। तो गिबी हमारे इसी ग्रेट इंडियन बस्टर्ड का नाम है, तो ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस राज्य में गहिरमाथा समुद्री अभयारण्य नामक एक समुद्री अभयारण्य स्थित है? तो गहिरमाथा की बात करें तो ये आपको मिलेगा उड़ीसा में। आप सभी ने पढ़ा होगा ऑलिव रिडले टर्टल के बारे में। तो ये जो हमारे कछुए होते हैं ये इसी गहिरमाथा पर आते हैं और यहाँ पर ये अपना घोंसला वगैरह बनाते हैं और प्रजनन का काम करते हैं। तो देख सकते हैं ये आपका गहिरमाथा बीच है जो कि आपको उड़ीसा में देखने को मिलेगा।
अगला प्रश्न है कि वर्ष 2020 में डब्ल्यू एच ओ फाउंडेशन के पहले सीईओ के रूप में किसको नियुक्त किया गया? तो पहले सीईओ बने हैं, नाम इनका अनिल सोनी है। ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा करेक्ट। तो पिछले साल डब्ल्यू एच ओ फाउंडेशन की घोषणा हुई थी और उसी के पहले सीईओ बनाए गए थे हमारे भारतीय मूल के अनिल सोनी। तो ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि लाइसोसोम में जो मौजूद एंजाइम होता है वो आपके किसके द्वारा बनाए जाते हैं? पहला ऑप्शन है रफ एंडिकुलम, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, दूसरा आपका है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और तीसरा हमारा है स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। तो अगर आप लोग तीनों को ध्यान से देखेंगे तो ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा करेक्ट। जो भी आपके यहाँ पर एंजाइम होते हैं वो आपके रफ वाले हिस्से से बनाए जाते हैं। तो ध्यान रखिएगा राइबोसोम का निर्माण, प्रोटीन का जो हमारा निर्माण होता है वो आपके यहीं पर होता है। तो ऑप्शन रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि इनोवेशन फेस्टिवल 2020 निम्नलिखित में से किस भारतीय शहर में मनाया गया था पिछले साल? तो ये जो आपका है वो पिछले साल मनाया गया था ऑप्शन नंबर बी यानी कि ईटानगर में, तो बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि 220 वाट जनरेटर से एक बल्ब आपका जुड़ा हुआ है, धारा यहाँ पर 0.5 एम्पियर है, तो बल्ब की शक्ति कितनी होगी? देखिए एक बहुत ही सिंपल सा फार्मूला होता है, उस फार्मूले में अगर आप लोग इसको रखेंगे तो मल्टीप्लाई कर देंगे 220 वाट से आप 0.5 को, आंसर आपका आ जाएगा 110 वाट। फार्मूला क्या है ये आपको नीचे कमेंट में बताना है, कौन से फार्मूले का यूज होगा ये आप नीचे कमेंट में बताएंगे। ऑप्शन यहाँ पर ए 110 वाट हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि इनमें से कौन सा द्विअंगी पौधे का उदाहरण है? तो अगर हम लोग द्विअंगी पौधे की बात करें या फिर डायोसियस प्लांट की बात करते हैं तो इसका सबसे बेहतरीन एग्जाम्पल है केला। ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। अगर हम बात करते हैं डायोसियस प्लांट की तो ये हमारे ऐसे प्लांट होते हैं जिसमें आपको मेल पार्ट और फीमेल पार्ट दोनों देखने को मिलते हैं, यानी कि उसमें मेल पार्ट स्टेमन भी होता है और फीमेल पार्ट कार्पेल भी आपको देखने को मिलेगा। तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन हमारा यहां पर हो जाएगा ए यानी कि केला। अगला प्रश्न है कि दिल्ली सल्तनत के निम्नलिखित सुल्तानों में से किसने गयासुद्दीन बलबन को अपना प्रधानमंत्री नियुक्त किया था? तो ध्यान रखेंगे इनका नाम है नासिरुद्दीन महमूद। क्या नाम है? नासिरुद्दीन महमूद इनका नाम है। ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। यहां पर आप देख सकते हैं कि जो नासिरुद्दीन महमूद हैं इन्होंने 1246 से 66 तक शासन किया था और उसके बाद में गयासुद्दीन बबल-, बलबन बनते हैं शासन। तो ऐसा माना जाता है कि जो बलबन थे इन्होंने टोटल 40 सालों तक शासन किया था, यानी कि 20 सालों तक नासिरुद्दीन महमूद के प्रधानमंत्री के रूप में और उसके बाद में स्वयं राजा के रूप में शासन किया था। तो ध्यान रखेंगे ऑप्शन यहाँ पर नासिरुद्दीन महमूद हो जाएगा करेक्ट, जिन्होंने यहाँ पर बलबन को अपना प्रधानमंत्री बनाया था।
अगला प्रश्न है कि वर्ष 2020 में चिकित्सा विज्ञान के लिए जो नोबेल पुरस्कार है उसके कौन विजेता नहीं है? तो ध्यान रखिएगा, पिछले साल तीन लोग थे जिनको चिकित्सा विज्ञान में नोबेल मिला था, लेकिन अगर हम लोग एंड्रिया घेज की बात करें तो इनको मिला था फिजिक्स में नोबेल पुरस्कार। तो ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। ये देख सकते हैं कि हार्वे जे अल्टर, चार्ल्स एम राइज और माइकल ह्यूटन को मिला था आपके हेपाटाइटिस सी वायरस की खोज के लिए चिकित्सा में। रोजर पेनरोज, एंड्रिया घेज और रीनहार्ड गेंजल की बात करें तो इनको मिला था फिजिक्स में। तो ऑप्शन ए होगा यहां पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि इनमें से किसका उपयोग परमाणुवीय ईंधन के रूप में नहीं होता है? तो ध्यान रखिएगा, जो आपका लेड होता है ये हमारा कोई रेडियो एक्टिव एलिमेंट नहीं है, तो आपके न्यूक्लियर फ्यूल के रूप में इसका उपयोग बिल्कुल नहीं होता है। ऑप्शन डी होगा करेक्ट। अगला हमारा प्रश्न है कि अगर नाभिकीय रिएक्टर में जो कंट्रोल के लिए छड़ होती हैं इनका उपयोग ना किया जाए तो क्या होगा? ध्यान रखिएगा, यहां पर जो आपकी चैन रिएक्शन होती है वो अपने सीमा के चली जाएगी बाहर। ऑप्शन बी होगा करेक्ट। अब देखिए, थोड़ा सा मैं आपको यहाँ पर समझा देता हूँ। मैंने आपको बताया था कि जब इस प्रकार से हम लोग न्यूट्रॉन की बमबारी करते हैं किसी भी रेडियो एक्टिव एलिमेंट पर, तो उसमें आपकी अनियंत्रित मात्रा में उष्मा निकलती है और न्यूट्रॉन ही आपके रिलीज होते हैं। जाहिर सी बात है, अगर आप लोग यहाँ पर न्यूट्रॉन के ऊपर नियंत्रण नहीं करेंगे तो जो आपकी ये चैन रिएक्शन है वो इसी प्रकार से चलती रहेगी। तो इसीलिए यहाँ पर आपके बोरान, कैडमियम या बोरान के छड़ों का यूज किया जाता है, क्योंकि ये जो छड़ होती हैं ये आपके यहाँ पर न्यूट्रॉन को अवशोषित कर लेती हैं और हमारी जो अपक्रिया होती है उसको हम लोग नियंत्रित वे में करवाते हैं। समझ गए? तो ऑप्शन यहाँ पर बी, चैन प्रक्रिया सीमा के बाहर चली जाएगी, हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि ईस्टर्न जोनल काउंसिल के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? अब आपको ध्यान रखना है कि हमारे देश में जितने भी जोनल काउंसिल हैं सबके अध्यक्ष होते हैं देश के गृह मंत्री। तो इस समय गृह मंत्री हैं अमित शाह जी, तो यही हमारे अध्यक्ष हैं। ऑप्शन आपका बी हो जाएगा करेक्ट। ये देख सकते हैं कि टोटल पांच जोनल काउंसिल हैं। जितने भी जोनल काउंसिल होते हैं सबके अध्यक्ष गृह मंत्री होते हैं। बाकी अगर हम उपाध्यक्ष की बात करते हैं तो राज्यों के जो सीएम होते हैं वो समय समय पर इसके उपाध्यक्ष बनते हैं। तो ऑप्शन यहाँ पर बी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसको पिछले साल ई वाई उद्यमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो ध्यान रखेंगे ये पुरस्कार मिला था किरण मजूमदार शॉ को। तो ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा करेक्ट। किरण मजूमदार शॉ की बात करते हैं तो जो आपकी बायोकॉन नाम की कंपनी है उसकी वर्तमान में ये सीएमडी है और इन्हीं को पिछले साल ये पुरस्कार मिला था। तो यहाँ पर डी हो जाएगा करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि अलकनंदा नदी डैश डैश व भागीरथी खरक ग्लेशियर से निकलती हैं। तो अलकनंदा की बात करें तो ये हमारी सतोपंथ ग्लेशियर से निकलती है। ऑप्शन आपका यहाँ पर डी हो जाएगा करेक्ट। अब ये आप लोग पूरा देख सकते हैं कि किस प्रकार से हमारी नदियां यहाँ पर बनती हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो आपका सतोपंथ ग्लेशियर है वहाँ से पहले विष्णु गंगा निकलती है। विष्णु गंगा की बात करते हैं तो ये आपके धौली गंगा से मिलती है विष्णु प्रयाग में, फिर इसी नदी का नाम होता है अलकनंदा। तो ध्यान रखेंगे ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा अलकनंदा के लिए सतोपंथ ग्लेशियर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि इनमें से कौन सा धनात्मक होता है? तो ध्यान रखिएगा अगर हम लोग धनात्मक की बात करें तो ये हमारी होती है अल्फा किरणें। कौन सी? जो अल्फा किरणें हैं वो आपकी होती हैं धनात्मक, क्योंकि जब आपके रदरफोर्ड महोदय ने अपना एक्सपेरिमेंट किया था तो जब इन्होंने इस प्रकार से किरणों को भेजा तो हमारा जो विद्युत क्षेत्र था उसमें निगेटिव वाले से आपकी जो किरणें चली गई थी वो यहाँ पर अट्रैक्ट हो रही थी और इसी को नाम दिया था इन्होंने अल्फा किरण। तो ध्यान रखिएगा अल्फा धनात्मक होती है, बीटा आपकी होती है ऋणात्मक। तो यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा शनि और उसके उपग्रहों के अध्ययन के लिए एक यान है? तो बहुत ही महत्वपूर्ण यह प्रश्न है, ध्यान रखिएगा शनि के पास में इस समय सबसे ज्यादा आपके उपग्रह भी हैं और इसके लिए जो यान है इसका नाम है कैसनी। क्या नाम है? कैसनी इसका नाम है। तो ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। बाकी स्पिट्जर के बारे में आप सभी ने पढ़ा होगा कि ये एक टेलीस्कोप है। एपोफिस की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये हमारा एक एस्टेरॉयड है और अगर हम लोग टेक्सार वन की बात करते हैं तो ये आपके इजराइल का एक सैटेलाइट है जिसको भारत ने लॉन्च किया था। तो ध्यान रखेंगे डी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फोर्ब्स पत्रिका के अनुसार मई 2020 यानी कि पिछले साल की बात हो रही है, दुनिया की सबसे अधिक कमाई करने वाली महिला एथलीट कौन है? तो ध्यान रखिएगा इनका नाम है नाओमी ओसाका, जो कि जापान देश की टेनिस खिलाड़ी हैं। ऑप्शन यहां पर डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्न में से किसने लेजर का आविष्कार किया था? तो लेजर की अगर हम बात करते हैं तो इसका आविष्कार किया था थियोडर मेनन ने। ऑप्शन यहां पर हमारा ए हो जाएगा करेक्ट। तो 1960 में जो आपकी पहली लेजर है उसको यहां पर टेस्ट किया था थियोडर मेनन ने 1960 में। तो ऑप्शन हमारा यहां पर ए होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि राज्यसभा के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो देखिए पहला स्टेटमेंट बोल रहा है कि लोकसभा भंग होने के बाद राज्यसभा भंग होती है, ये बिल्कुल गलत है क्योंकि राज्यसभा कभी भंग नहीं होती है। दूसरे में कहा जा रहा है कि जो संयुक्त अधिवेशन होता है राष्ट्रपति इसकी, सभापति इसकी अध्यक्षता करते हैं, तो बिल्कुल गलत है, लोकसभा का अध्यक्ष करता है। राज्यसभा भारत के राष्ट्रपति की सहमति से भंग होती है, ये भी बिल्कुल गलत हो गया। चौथे में कहा जा रहा है कि उपराष्ट्रपति राज्यसभा के सभापति के रूप में कार्य करते हैं, ये है बिल्कुल आपका सही। तो ध्यान रखेंगे ऑप्शन डी होगा हमारा करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि दिसंबर 2020 में आर्या राजेंद्रन किस शहर की सबसे युवा मेयर बनी थी? तो ये कई परीक्षाओं में ऑलरेडी पूछा जा चुका है, ध्यान रखिएगा ये बनी थी तिरुवनंतपुरम की, मात्र 21 साल की एज में। तो ये है आर्या राजेंद्रन, ऑप्शन हमारा सी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि पौधों के छाल पर उगने वाले जो भी हमारे कवक होते हैं उनको आप लोग क्या कहेंगे? तो ध्यान रखिएगा इन्हें कहा जाता है जाइलोफिलस। क्या कहा जाता है? जाइलोफिलस इनका नाम है। तो ऑप्शन आपका ए हो जाएगा करेक्ट। तो ध्यान रखिएगा जो हमारे पौधों के छाल के ऊपर कवक उगते हैं इन्हें कहा जाता है जाइलोफिलस, तो ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि स्टील को कठोर बनाने के लिए निम्नलिखित में से उसमें आप लोग क्या मिलाते हैं? तो स्टील की बात करें तो उसमें मिलाया जाता है यहाँ पर कार्बन। क्या मिलाया जाता है? कार्बन मिलाया जाता है, जिससे आपका स्टील मजबूत हो। तो ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा करेक्ट। तो मुख्य रूप से जो स्टील होती है उसमें आपको कार्बन और आयरन देखने को मिलता है। कई बार इसमें आपके मैग्नीज, क्रोमियम, इन सारे अमाउंट का भी छोटी सी मात्रा में यूज किया जाता है। तो ऑप्शन ए होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मिजोरम की किस नृत्य शैली में गांव के अतिथियों के द्वारा विशेष रूप से भाग लिया जाता है? तो ध्यान रखिएगा ये आपके सी एच एस एल का इस साल का प्रश्न है। तो ये जो नृत्य है मिजोरम का, इस नृत्य का नाम है यहाँ पर खुल्लम। क्या नाम है? खुल्लम इसका नाम है। और खुल्लम जो आपका डांस होता है इसमें जो पड़ोसी गांव के लोग होते हैं वो इसमें शामिल होते हैं। खुल्लम का मतलब ही होता है डांस ऑफ द गेस्ट, यानी कि जो भी आपके गेस्ट आए हैं उनके लिए जब आप डांस करते हैं तो इसी को कहा जाता है खुल्लम। ये हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि पिछले साल एक किताब आई थी जिसका नाम था हिट रिफ्रेश, तो बताइए इसके राइटर कौन है? तो ये जो पुस्तक है इसको लिखा है हमारे सत्या नडेला ने। ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। तो चलिए नीचे कमेंट में आप लोग बताइएगा कि सत्या नडेला है कौन, इन्हीं के द्वारा ये किताब लिखी गई थी। तो ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि ग्रैफीन निम्नलिखित में से किसका अपरूप है? तो ग्रैफीन की बात करते हैं तो ये हमारा अपरूप होता है कार्बन का। किसका होता है? कार्बन का ये अपरूप है। तो ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा करेक्ट। ध्यान रखिएगा कि जब हम लोग ग्रैफीन की बात करते हैं तो 2004 में इसकी खोज हुई थी और अभी तक ज्ञात जो सबसे स्ट्रॉन्ग कंपाउंड है उनमें ये सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। और कार्बन के अपरूप की बात करते हैं तो उसमें आपको हीरा भी मिलेगा, ग्रेफाइट भी मिलेगा, फुलरीन भी मिलेगा और उसी में से एक हमारा है ग्रैफीन। तो डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि आयोडीन विलयन का उपयोग किसकी उपस्थिति का पता लगाने में किया जाता है? तो आयोडीन की बात करते हैं तो हमारे किसी भी चीज़ में अगर स्टार्च मिला होता है तो उसका पता लगाने के लिए हम आयोडीन विलयन का यूज करते हैं। ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। अब कैसे इसका यूज किया जाता है देखिए, ये आपके पास में है आलू। आलू को आपने यहाँ पर छील दिया है तो उसके बाद में कुछ इस प्रकार की संरचना मिलेगी। अगर आप लोग इसमें आयोडीन का विलयन डालते हैं तो ये जो ऑरेंज ब्राउन कलर था ये आपका हो जाता है ब्लू और ब्लैक। अगर इसमें मिला होता है स्टार्च तो आलू में आपका स्टार्च प्रचुर मात्रा में होता है। तो ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि इनमें से किस बैंक को ब्रिक्स बैंक के नाम से भी जाना जाता है? ब्रिक्स बैंक की बात करते हैं तो ये आपका है एनडीबी। क्या नाम है? एनडीबी इस बैंक का नाम है, यानी कि न्यू डेवलपमेंट बैंक इसका नाम है। तो ऑप्शन हमारा डी हो जाएगा करेक्ट। ध्यान रखिएगा इसकी जो स्थापना है वो 15 जुलाई 2014 को हुई थी। शंघाई में इसका मुख्यालय आपको देखने को मिलेगा और इसी बैंक में अभी हमारे कुछ नए देश भी जुड़े हैं, जिनमें से एक आपका यूएई है, दूसरे देश का नाम है बांग्लादेश और तीसरे का नाम है उरुग्वे। तो ध्यान रखिएगा अभी इसमें पांच मेंबर कंट्री थे, अब इनकी संख्या हो चुकी है आठ, काफी महत्वपूर्ण है, तो डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि होयसालेश्वर का जो मंदिर है वो आपको इनमें से किस राज्य में देखने को मिलेगा? होयसालेश्वर के मंदिर की बात करें तो ये आपको मिलता है कर्नाटक में। ऑप्शन हमारा सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो देख सकते हैं ये होयसलाश्वर का मंदिर है जिसको आपके विष्णुवर्धन ने बनवाया था बारहवीं सेंचुरी में। भगवान शिव को ये डेडिकेटेड है, तो ऑप्शन सी हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा यहाँ पर, सॉरी सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि इनमें से किसके बीच सबसे लंबा बंध आपको देखने को मिलेगा? तो ध्यान रखिएगा अगर हम लोग कार्बन कार्बन के बीच जो तीन प्रकार के बॉन्ड होते हैं उसकी बात करते हैं तो जो सबसे लंबा बॉन्ड होता है वो आपको मिलेगा एकल बंध में। किसमें? एकल बंध में आपको सबसे लंबा बॉन्ड मिलेगा, तो ऑप्शन हमारा सी हो जाएगा करेक्ट। ये देख सकते हैं कि एकल बॉन्ड में जो आपकी लंबाई होती है वो 1.53, डबल में उससे कम हो जाती है और ट्रिपल में हो जाती है और कम। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट बॉन्ड कौन सा होता है तो ध्यान रखिएगा जो सिंगल बॉन्ड है वो सबसे कम स्ट्रॉन्ग होता है, डबल उससे ज़्यादा होता है और सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट बॉन्ड होता है कार्बन कार्बन ट्रिपल बॉन्ड। तो ये आपको ध्यान रखने हैं, यहाँ पर फिलहाल सी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जब आप लोग सोडियम बाइकार्बोनेट को गर्म करते हैं तो इससे आपका क्या बनता है? तो बाइकार्बोनेट को जब भी आप गर्म करेंगे तो इससे बनेगा सोडियम कार्बोनेट। ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। ये देख सकते हैं कि आपके पास में दो यूनिट है सोडियम बाइकार्बोनेट की, यानी कि खाने वाले सोडे की। इसे आपने गर्म किया तो ये आपका बन जाएगा सोडियम कार्बोनेट, जो कि आपका वॉशिंग सोडा है। पानी निकलेगा और आपका निकलेगा कार्बन डाइऑक्साइड, तो ए होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2020 में भारतीय मूल के जो वावेल राम खिलावन हैं ये किस देश के राष्ट्रपति चुने गए थे? तो अभी पी एस जोरोस्टर भी हमने इन्हीं को दिया है इसी साल, और ये आपके हैं सेशल्स देश के। कहाँ के हैं? सेशल्स के ये आपके राष्ट्रपति हैं, तो ऑप्शन हमारा डी हो जाएगा करेक्ट। सेशल्स की बात करें तो जैसे ये हमारा भारत हुआ, यहाँ पर मालदीव है, यहाँ पर आपका मॉरिशस है, तो यहीं पर छोटा सा ये द्वीपीय देश है, राजधानी विक्टोरिया में है। यहाँ की जो करेंसी है वो भी आपको रुपया देखने को मिलेगी, और वावेल राम खिलावन पिछले साल यहाँ के राष्ट्रपति बने थे।
अगला प्रश्न है कि जो हमारे वसा का इमल्सिफिकेशन होता है वह आपके किस में देखने को मिलेगा? तो ध्यान रखिएगा, जो आपके वसा का इमल्सिफिकेशन होता है वो आपके स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है। कहाँ पर? छोटी आंत में ये होता है। तो ऑप्शन हमारा डी हो जाएगा करेक्ट। तो ध्यान रखेंगे, जो आपका यहाँ पर एंजाइम वगैरह होता है, मतलब जो साल्ट होते हैं वो आपके बनते हैं लीवर में, स्टोर होते हैं गाल ब्लैडर में, और फिर गाल ब्लैडर से होकर के ये आते हैं आपके छोटी आंत में, जहां पर ये वसा को इमल्सिफाई करते हैं। तो डी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि निम्न में से किस नेता ने उत्तर पूर्व भारत में ब्रिटिश शासन के खिलाफ विद्रोह किया था? यह भी इस साल सी एच एस एल में पूछा गया प्रश्न है। तो ध्यान रखिएगा, इनका नाम है रानी गाइदिन्ल्यू। क्या नाम है? रानी गाइदिन्ल्यू नाम है। तो ऑप्शन हमारा सी हो जाएगा करेक्ट। ये देख सकते हैं, तेरह साल की एज में ही इन्होंने हरेका रिलीजियस मूवमेंट को शामिल कर लिया था और इन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ किया था विद्रोह। तो ऑप्शन हमारा सी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि प्रयोगशाला में संश्लेषित पहला कार्बनिक यौगिक कौन सा है? बहुत इजी सा प्रश्न है। तो ध्यान रखिएगा, इसका नाम है यहाँ पर यूरिया। क्या नाम है? यूरिया इसका नाम है। तो ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। हमारे जर्मनी के एक केमिस्ट थे जिनका नाम था फ्रेडरिक वूलर। तो इन्होंने सबसे पहले यूरिया को लैब में सिंथेसिस किया था 1828 में। किसका यूज इन्होंने किया था? तो देख सकते हैं, अमोनियम साइनेट का इन्होंने यूज किया था, सिल्वर नाइट्रेट के साथ में इसको गर्म किया था और उसी के बाद में यहां पर बनता है यूरिया। तो ऑप्शन आपका बी होगा करेक्ट, यहां पर बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2020 में जो Laurel sports women of the year 2020 का अवार्ड है, इसकी विजेता कौन रही थी? तो पिछले साल की हम बात कर रहे हैं, तो उस समय आपकी जो विजेता थी उनका नाम है सिमोना बाइल्स। ये आपके अमेरिका देश की एक जिम्नास्ट हैं। ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। जबकि इस साल की बात करें तो इस साल है नाओमी ओसाका। दोनों नाम आपको याद रखने हैं, सी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि लाओ खोवा वन्यजीव अभ्यारण्य भारत के उत्तर पूर्वी राज्यों में किस नदी के दक्षिणी तट पर स्थित है? तो ध्यान रखेंगे, ये आपको मिलेगा ब्रह्मपुत्र नदी के तट पर। ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा करेक्ट। तो ये आप लोग देख सकते हैं, ये सारे हमारे असम के वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हैं और इसी में आपको मिलेगा लाओ खोवा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, जो कि आपको ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे मिलेगा। तो ऑप्शन डी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि पॉलीथीन का औद्योगिक उत्पादन निम्नलिखित के बहुलकीकरण के द्वारा होता है। तो पॉलीथीन की बात करें तो अगर आप लोग एथिलीन का बहुलकीकरण करते हैं तो इसी से बनता है पॉलीथीन। तो ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। ये देख सकते हैं, ये हमारा एथिलीन है, इसी को आप लोग पॉलीमराइज करेंगे तो इस प्रकार से आपको मिलेगा पॉलीएथिलीन, या इसी को हम लोग पॉलीथीन भी कहते हैं। तो सी हो जाएगा करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि मानव शरीर में सबसे ज़्यादा मात्रा में क्या पाया जाता है? तो ध्यान रखिएगा, मानव शरीर में सबसे ज़्यादा आपको मिलेगा पानी। क्या मिलेगा? सबसे ज़्यादा आपको पानी मिलता है। अगर हम लोग एलिमेंट की बात करते हैं तो उसमें सबसे ज़्यादा आपका होता है ऑक्सीजन, बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि तापमान को जीरो डिग्री सेल्सियस से कम करने के लिए बर्फ में आप लोग किस चीज़ को मिलाते हैं? मैंने आपको इससे पहले वाले प्रैक्टिस सेट में भी करवाया था कि अगर हमारा पानी जीरो डिग्री सेल्सियस पर जम रहा है और उसमें अगर आप लोग नमक को मिला देते हैं तो ये आपके माइनस ट्वेंटी वन डिग्री सेल्सियस पर जमेगा। तो ध्यान रखिएगा, सोडियम क्लोराइड मिलाया जाता है, ये हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि एक निश्चित स्तर से ऊपर किसी विमान की ऊंचाई को मापने के लिए किस वैज्ञानिक उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो इसका नाम होता है अल्टीमीटर। क्या नाम होता है? अल्टीमीटर इसका नाम है, तो सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। बाकी अगर हम लोग बैरोमीटर की बात करते हैं तो आप सभी को पता होगा कि इसका उपयोग आपके प्रेशर को मेजर करने के लिए किया जाता है। फैथोमीटर की बात करते हैं तो इसके बारे में आप लोग ध्यान रखिएगा कि जो हमारे पानी की गहराई होती है उसको मेजर करने के लिए इसका यूज किया जाता है। तो यहाँ पर ऑप्शन अल्टीमीटर होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मूत्र के पीले रंग के लिए निम्न में से कौन सा रसायन जिम्मेदार होता है? तो ध्यान रखिएगा, इस रसायन का नाम होता है एल्ब्यूमिन, सॉरी यूरोबिलिन। क्या नाम है? यूरोबिलिन इसका नाम होता है। तो ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। तो दरअसल ये हमारे कुछ विटामिन्स वगैरह होते हैं जो कि आपके जल में घुलनशील होते हैं, तो वही आपके पानी के रास्ते बाहर आते हैं, जिससे आपका ये येलो हो जाता है। तो बी होगा यहाँ पर करेक्ट। आखिरी प्रश्न है कि फसल उत्पादन के लिए पौधे व मृदा विज्ञान के अनुप्रयोग को डैश डैश के नाम से जाना जाता है। तो इसे हम लोग यहाँ पर सस्य विज्ञान यानी कि एग्रोनॉमी के नाम से जानते हैं। तो ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। बाकी अगर हम लोग एनाटॉमी की बात करते हैं तो जब आप लोग बॉडी के स्ट्रक्चर को अध्ययन करते हैं तो इसे एनाटॉमी कहा जाता है। एग्रोस्टोलॉजी घास विज्ञान को कहा जाता है। और ब्रायोलॉजी की बात करते हैं तो जो आपके ब्रायोफाइट्स होते हैं उनके अध्ययन को किया जाता है ब्रायोलॉजी। तो इस प्रकार से हमने डिटेल में यहाँ पर सारे प्रश्नों को डिस्कस कर लिया है। आई होप आपको ये प्रैक्टिस सेट अच्छा लगा होगा। अगर आपने यहाँ तक देखा है तो अपना स्कोर भी बता सकते हैं, या फिर आपको लिखना है yes I can do it. Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत, और सबसे ज़रूरी, पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत।